जैसा कि आज हम आपको बताने वाले हैं कौन सी मेडिसिन किस काम आता है, किस प्रकार आप मेडिसिन का फार्मूला जान सकते हैं और आप किस प्रकार से किसी भी मेडिसिन का फार्मूला और उसका यूज़ जान सकते हैं, ये सब पूरा डिटेल से आज हम आपको हिंदी में बताएँगे। तो यहाँ पर सबसे पहले सफिक वर्ड की बात करें तो वह है सोन, यानी स्टेरॉयड। स्टेरॉयड कैटेगरी की मेडिसिन। ये मेडिसिन सूजन को कम करने के लिए उपयोग करते हैं। बॉडी पार्ट में किसी भी प्रकार का सूजन हुआ हो तो उस समस्या में डेक्सामेथासोन का टेबलेट लिया जाता है। जैसे इसमें है डेक्सामेथासोन, बीटामेथासोन, प्रेडनिसोलान। सबके पीछे आपको सोन मिलेगा तो आप आसानी से जान जाना ये स्टेरॉयड कैटेगरी की मेडिसिन है। और स्टेरॉयड मेडिसिन का यूज़ सूजन को कम करने के लिए किया जाता है। अगले मेडिसिन की बात करें सेफिटसोन तो वो है स्टेटिन। स्टेटिन एंटी हाइपरलिपिडी में, यानी जब बॉडी में लिपिड की मात्रा ज़्यादा ज़्यादा हो जाता है तो उसे कम करने के लिए कौन कौन सी मेडिसिन उपयोग किया जाता है और हम किस प्रकार से पहचान सकते हैं कि ये मेडिसिन किस कैटेगरी की है। इसमें सबसे पहला एटोरवास्टेटिन, जिसके पीछे स्टेटिन लगा हुआ है। दूसरा है हमारा सिम्वेस्टेटिन, इसके भी पीछे स्टेटिन लगा हुआ है। तीसरा है लोवास्टेटिन। अगर आपको इन सब मेडिसिन के पीछे स्टेटिन वर्ड मिले तो आप समझ जाइए एंटी हाइपरलिपिडेमिक मेडिसिन की कैटेगरी की दवा है। इस मेडिसिन का उपयोग उपयोग कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करने के लिए उपयोग में लाए जाते हैं। नेक्स्ट यानी अगले की मेडिसिन की बात करें तो वो है पॉम। सेफिक्स वर्ड पॉम है। एंटी एनेक्जेटिव यानी अगर किसी को चिंता है या टेंशन है या अदर कोई प्रॉब्लम की वजह से टेंशन हो गया हो तो उस कंडीशन में इस कैटेगरी की मेडिसिन उपयोग किया जाता है। तो बात करें इसमें सफिक वर्ड पाम है तो आप आसानी से पहचान सकते हैं इस कैटेगरी की मेडिसिन। जैसे कि हमारा है लोराजीपाम और डाइजीपाम, जहाँ पर पाम लगा हो तो आप पहचान सकते हैं कि ये किस कैटेगरी की मेडिसिन है। अगला मेडिसिन है हमारा एंटीवायरल, जो कि वायरल को कम करने के लिए दिया जाता है। जितने भी प्रकार के वायरल इन्फेक्शन होता है उसमें ये मेडिसिन दिया जाता है। जो उसके पीछे सफिक वर्ड रहेगा वो वीर रहेगा, जिसमें ये साइक्लोवीर, रिटोनावीर मेडिसिन के नेम के लास्ट में आपको वीर लगा रहेगा तो आप पहचान लेना ये एंटीवायरल कैटेगरी की मेडिसिन है। अगले मेडिसिन की बात करते हैं तो इसमें सफिक वर्ड रहता है माइड या जाइड। ये डायरेटिक मेडिसिन होता है। ये मेडिसिन यूरिन के आउटपुट को बढ़ाने में मदद करता है। ये मेडिसिन उस बंदे बंदे को दिया जाता है जब किसी का ब्लड प्रेशर हाई हो। अदर कुछ प्रॉब्लम में भी इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। सेफिक वर्ड माइड और जाइड अगर हमें पहले से पता है तो हम आसानी से समझ सकते हैं कि ये मेडिसिन कि किस कैटेगरी की है तो आप आसानी से समझ जाएंगे कि ये डाययूरेटिक कैटेगरी की मेडिसिन है। जैसे कि फ्यूरोसेमाइड, क्लोरोथियाजाइड। तो इस कैटेगरी की मेडिसिन को आप माइड और जाइड की भाषा से आसानी से समझ सकते हैं कि ये किस कैटेगरी की मेडिसिन है एंड ड्यूरेटिक कैटेगरी की मेडिसिन है। नेक्स्ट की बात करें तो वो अगला हमारा है बीटा ब्लॉकर। इसके अगर सफिक्स वर्ड की बात करें तो वो है ओलोल, यानी बीटा ब्लॉकर। ये काम क्या करते हैं, जब बीपी यानी ब्लड प्रेशर जब बढ़ जाता है, बढ़े हुए ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए बीटा ब्लॉकर की मेडिसिन दिया जाता है। सफिक फिक वर्ड की बात करें तो वो है मेटापोलोल, एटिनोलोल। आप आसानी से समझ सकते हैं कि इसके पीछे अगर सफिक वर्ड ओलोल लगा है तो ये किस कैटेगरी की मेडिसिन है। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करें तो वो है हमारा एंटीबायोटिक मेडिसिन। इस मेडिसिन के लास्ट में आपको मायोसिन वर्ड, सफिक वर्ड हर मेडिसिन में दिखे। अगर मायोसिन जहाँ लगा रहे तो आप समझ जाना कि ये एंटीबायोटिक मेडिसिन है। जैसे एजिथ्रोमाइसिन, नियोमाइसिन, एरिथ्रोमाइसिन, आपको लास्ट में माइसिन लिखा हुआ मिले तो आप समझ जाना ये एंटीबायोटिक मेडिसिन है। ये वीडियो सिर्फ नॉर्मल जानकारी के लिए बनाया गया है। अगर आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी है तो अपने नज़दीकी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें। कोई भी दवा आप अपनी मर्ज़ी से ना लें। यह वीडियो सिर्फ नॉर्मल जानकारी के लिए।